नमस्कार, आप देख रहे हैं thedastak24। पेश है आप तक की 20 सबसे बड़ी खबरें। खबरों को आखिर तक जरूर देखिए क्योंकि आखिरी में एक प्रश्न पूछा जाएगा। मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा, सरकारी और प्राइवेट संस्थानों में 2019 सेशन से लागू हो जाएगा 10% सवर्ण आरक्षण। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने मंगलवार को ऐलान किया कि वह शिक्षण सत्र 2019-20 से सामान्य श्रेणी के आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10% आरक्षण को लागू करेगा और देश भर में उच्च शिक्षा संस्थानों तथा विश्वविद्यालयों में करीब 25% सीटें बढ़ाएगा। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने बताया कि मंत्रालय, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी और अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद एआईसीटीई के अधिकारियों की बैठक में यह फैसला किया गया। मीडिया को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, शिक्षण सत्र 2019-20 से ही आरक्षण लागू हो जाएगा। करीब 25% सीटें बढ़ाई जाएंगी ताकि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा अन्य श्रेणियों के तहत मौजूदा कोटा प्रभावित नहीं हो। जावड़ेकर ने कहा कि तौर तरीकों पर काम हो रहा है और एक सप्ताह के भीतर हम बढ़ाई जाने वाली सीटों का सही सही संख्या बता देंगे। कर्नाटक में सियासी हलचल, बीजेपी मंत्री का दावा, दो दिन में गिर जाएगी कुमार स्वामी की सरकार। कर्नाटक में चल रही सियासी हलचल के बीच महाराष्ट्र से भाजपा के एक मंत्री ने दावा किया कि कुमार स्वामी की सरकार दो दिन में गिर जाएगी। उनका यह बयान कांग्रेस जेडीएस सरकार में दो निर्दलीय विधायकों के समर्थन वापस लेने के बाद आया है। यह दावा महाराष्ट्र के जल संरक्षण प्रोटोकॉल और ओबीसी मंत्री राम शिंदे ने किया है। उन्होंने मीडिया से कहा, कर्नाटक की जनता ने 2018 में भाजपा के समर्थन में जनादेश दिया था, लेकिन हम सरकार बनाने से कुछ अंकों से ही कम रह गए। चूंकि कांग्रेस जेडीएस गठबंधन अस्थिर है, ऐसे में संकेत है कि कुमार स्वामी सरकार दो दिन में गिर जाएगी। स्कूलों में केजरीवाल सरकार के वैक्सीनेशन कैंपेन पर हाई कोर्ट ने लगाई रोक। दिल्ली हाई कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल सरकार के उस महत्वाकांक्षी वैक्सीनेशन कैंपेन पर फिलहाल रोक लगा दी है, जिसमें 16 जनवरी से राजधानी में सभी स्कूलों में खसरे को खत्म करने के लिए मीजल्स रुबैला वैक्सीनेशन दिया जाना था। कोर्ट ने यह रोक लगाई है क्योंकि दिल्ली सरकार ने इस इंजेक्शन को लगवाना बच्चों के लिए अनिवार्य कर दिया था। सरकार के इस फैसले को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई और सुनवाई के दौरान कोर्ट ने माना कि बिना अभिभावकों की मर्जी के बच्चों को स्कूल में यह वैक्सीन जबरन नहीं दी जा सकती। तेजस्वी यादव का बड़ा बयान, बीजेपी के खिलाफ बोलने वालों पर मुकदमा होना तय। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा कि जो लोग भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बोलेंगे उन पर मुकदमा दर्ज होना तय है और उनके यहाँ छापेमारी भी होती है। उन्होंने पटना साहिब क्षेत्र से भाजपा सांसद शत्रुघ्न सिन्हा से पारिवारिक रिश्ते बताते हुए कहा कि वे जिस पार्टी में जाना चाहेंगे वह पार्टी उनका स्वागत करेगी।
पटना में एक समाचार चैनल के कार्यक्रम में तेजस्वी ने छात्र नेता कन्हैया कुमार के खिलाफ दिल्ली की एक अदालत में तीन साल बाद लोकसभा चुनाव नजदीक आने पर आरोप पत्र दाखिल किए जाने पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की और कहा, जो भी भाजपा के खिलाफ बोलता है उस पर मुकदमा होता है। हमारे लोगों के साथ ऐसा ही हो रहा है। अब सब कुछ अदालत तय करेगी। हमें न्याय पर भरोसा है। देशद्रोह के मुकदमे में नब्बे दिनों के भीतर आरोप पत्र दाखिल किए जाने का नियम होता है। अगले साल से विंडोज सेवन का सपोर्ट बंद करेगी माइक्रोसॉफ्ट। मशहूर कंपनी माइक्रोसॉफ्ट अपने कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज सेवन का मेन स्ट्रीम सपोर्ट बंद करने के बाद इसका एक्सटेंडेड सपोर्ट भी बंद करने जा रही है। कंपनी इस ऑपरेटिंग सिस्टम में नए फीचरों को जोड़ना पहले ही बंद कर चुकी है। यह एक्सटेंडेड सपोर्ट अगले साल 2020 में 14 जनवरी से बंद हो जाएगी। हालाँकि जानकारी के मुताबिक विंडोज सेवन को मिल रहे एक्सटेंडेड सपोर्ट के खत्म होने से कंप्यूटर काम करना बंद नहीं करेगा, लेकिन इस संबंध में यूजरों को मासिक अपडेट मिलना बंद हो जाएगा। ऐसे में कंप्यूटरों में किसी भी तरह की समस्या आने पर यूजर्स को सपोर्ट नहीं मिल सकेगा। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, सामूहिक धर्मांतरण किसी भी देश के लिए चिंता की बात, इस पर बहस होना जरूरी। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने मंगलवार को एक ईसाई संगठन के कार्यक्रम में कहा कि हम जीतें या हारें, हम लोगों के बीच भेदभाव नहीं करेंगे। उन्होंने यह भी कहा कि देश भर में सामूहिक धर्मांतरण रोकना चाहिए। राजनाथ सिंह ने कहा कि वह किसी भी धर्म के अनुसरण की आज़ादी का समर्थन करते हैं, लेकिन उनकी राय है कि सामूहिक धर्मांतरण किसी भी देश के लिए चिंता की बात है और इसलिए इस विषय पर बहस जरूरी है। उन्होंने कहा कि जहां तक सरकार की बात है तो किसी के साथ भेदभाव नहीं होगा। राजनाथ सिंह ने कहा कि ब्रिटेन और अमेरिका समेत लगभग सभी देशों में अल्पसंख्यक धर्मांतरण विरोधी कानून की मांग करते हैं, लेकिन भारत में मैं देखता हूं कि बहुसंख्यक मांग करते हैं कि धर्मांतरण विरोधी कानून होना चाहिए, तो यह चिंता की बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आरएसएस नेता इंद्रेश बोले, अयोध्या पर देरी के लिए कांग्रेस, वाम और दो तीन जज हैं गुनहगार। आरएसएस नेता इंद्रेश कुमार ने मंगलवार को आरोप लगाया कि कांग्रेस, वाम और दो तीन जज उन गुनहगारों में हैं जो न्याय में देरी कर अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण में अड़चन डाल रहे हैं। उन्होंने दोहराया कि आरएसएस की मांग है कि मंदिर के निर्माण के लिए सरकार अध्यादेश लाए। आरएसएस नेता ने कहा, हम सरकार से संसद में चर्चा कराने की अपील करते हैं। हमारा मानना है कि जल्द से जल्द न्याय होना चाहिए। समूचे देश की भावना है कि जितनी जल्दी हो सके भगवान राम के मंदिर का निर्माण होना चाहिए। राफेल की ऑडिट डिटेल देने से सीएजी का इनकार, कहा ये संसद के विशेषाधिकार का हनन। फ्रांस के साथ हुए राफेल सौदे पर कांग्रेस और बीजेपी के बीच लड़ाई जारी है। कांग्रेस इस डील में भारी घोटाले का आरोप लगा रही है तो मोदी सरकार इससे इनकार कर रही है। वहीं नियंत्रक व महालेखा परीक्षक सीएजी ने विवादित राफेल लड़ाकू विमान सौदे की ऑडिट रिपोर्ट की डिटेल देने से साफ इनकार कर दिया है। सीएजी ने कहा कि राफेल करार के ऑडिट का प्रोसेस पूरा नहीं हुआ है, अभी कोई खुलासा करने से संसद के विशेषाधिकार का हनन होगा।
पुणे में रहने वाले कार्यकर्ता बिहार दुर्वे की ओर से सूचना का अधिकार कानून के तहत दायर एक अर्जी में अपने जवाब में सीएजी ने यह जानकारी दी। कैग ने कहा, राफेल डील की ऑडिटिंग प्रोसेस चल रही है, रिपोर्ट को अभी अंतिम रूप नहीं दिया गया है। यह सूचना आरटीआई कानून की धारा आठ एक सी के तहत नहीं दी जा सकती, क्योंकि ऐसा करना संसद के विशेषाधिकार का हनन होगा। मोदी सरकार ला रही है नई योजना, अब एटीएम से फ्री में निकाल सकेंगे दवा। एटीएम से आप तो पैसा निकालते हैं, लेकिन अब एटीएम से दवा भी निकलेगी। सरकार हर जिले में ऐसा एटीएम लगाने पर विचार कर रही है, जिससे आप मुफ्त में दवा निकाल पाएंगे। आंध्र प्रदेश में हुए प्रयोग में उत्साहित होकर केंद्र सरकार अब बड़े पैमाने पर दवा वाले एटीएम लगाने पर विचार कर रही है। इस एटीएम का पूरा नाम है एनी टाइम मेडिसिन, जिसमें ब्रांडेड और जेनेरिक दवा उपलब्ध होगी। इस एटीएम से टैबलेट के साथ साथ सिरप भी मिलेगा। National list of essential medicine list में मौजूद अधिकतर दवाएं इस एटीएम में होंगी। वर्धमान के लोगों के खाते में फिर आए पच्चीस पच्चीस हजार रुपये। एमएलए ने कहा, मोदी जी ने भिजवाए। अगर आपकी जानकारी के बिना खाते में एक बार नहीं दो दो बार पैसे आ जाएं तो शायद आप भी भौचक्के हो जाएंगे। ऐसा ही कुछ पश्चिम बंगाल के बर्धमान जिले में हो रहा है। बर्धमान में कई लोगों के बैंक खाते में दोबारा अपने आप पैसा आने से लोग चौंक गए। हालांकि यह किसी को पता नहीं कि पैसे कहां से आ रहे हैं। जिन लोगों के खाते में पैसा आया उनमें से किसी के अकाउंट में दस हज़ार तो किसी के अकाउंट में पच्चीस हज़ार रुपये तक आए हैं। यह पैसा UCO bank, United Bank of India और एसबीआई वाले खातों में आ रहे हैं। इस बारे में जब मीडिया ने बैंक मैनेजर से पूछा तो उन्होंने खातों में पैसे आने की पुष्टि की, लेकिन जब उनसे यह पूछा गया कि पैसा कहां से आ रहा है तो उन्होंने कहा यह बताना संभव नहीं है। खाते में आए पैसे को निकालने के लिए गांव वालों की बैंक के बाहर लाइन लगी हुई है। सौ दिनों से लापता एयर इंडिया की मैनेजर, जानकारी देने वाले को एक लाख इनाम की घोषणा। दिल्ली से लापता एयर इंडिया की एक महिला मैनेजर का तीन महीने से कोई सुराग नहीं मिला। महिला का सुराग देने वालों को उनके बेटे ने एक लाख रुपए का इनाम देने की घोषणा की है। इस बाबत दिल्ली के चाणक्यपुरी थाने में मामला दर्ज किया गया है। महिला का नाम सुरक्षणा नरुला है। महिला के बेटे ने बताया कि उनकी मां लगभग सौ दिनों से पंडारा रोड स्थित अपने घर से लापता है। रिपोर्ट के मुताबिक 30 सितंबर को वह अपने इंजीनियर बेटे से कहकर गए कि वो बाहर टहलने जा रही हैं, लेकिन पाँच ही मिनट बाद जब बेटा मां को देखने गया तो वो वहां नहीं मिली। इसके बाद वह अभी तक घर नहीं लौटी। डिग्री विवाद में किरकिरी के बाद एबीवीपी के शक्ति सिंह डुसू के नए अध्यक्ष घोषित। दिल्ली विश्वविद्यालय के अध्यक्ष का कार्यभार शक्ति सिंह को सौंप दिया गया है। यह फैसला दिल्ली विश्वविद्यालय प्रशासन ने लिया है। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने दिल्ली विश्वविद्यालय के इस कदम का स्वागत किया है। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने कहा कि यह छात्रों के संघर्ष की जीत है। सशक्त छात्र संघ छात्रों को बेहतर प्रतिनिधित्व देने में सफल होगा।
डुसू अध्यक्ष शक्ति सिंह ने कहा, दिल्ली विश्वविद्यालय ने यह कदम देर से उठाया। छात्र संघ अध्यक्ष का पद खाली होने की वजह से छात्र संघ सुचारू रूप से कार्य नहीं कर पा रहा था, लेकिन हम कम समय में ही दिल्ली विश्वविद्यालय के छात्रों के लिए बेहतर कदम उठाएंगे। बता दें कि 15 नवंबर 2018 को दिल्ली यूनिवर्सिटी छात्र संघ अध्यक्ष अंकित बसोवा को एबीवीपी ने संगठन से निलंबित कर दिया। अंकित बसोवा पर फर्जी डिग्री का इस्तेमाल कर छात्र चुनाव लड़ने का आरोप था। मध्य प्रदेश में 31 आईएएस अधिकारियों के तबादले, मीणा व्यापम अध्यक्ष एसीएस इकबाल सिंह को मासिमम भेजा। राज्य सरकार ने देर रात 31 सीनियर आईएएस अधिकारियों के तबादले कर दिए। कृषि उत्पादन आयुक्त और उन्नीस सौ चौरासी बैच की आईएएस अधिकारी पीसी मीणा को व्यापम का अध्यक्ष बनाया गया है, जबकि पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव और उन्नीस सौ पचासी बैच के अधिकारी इकबाल सिंह बैंस को राज्य सरकार ने माध्यमिक शिक्षा मंडल का अध्यक्ष नियुक्त किया। राजस्थान गहलोत सरकार ने सरकारी योजना से हटाया दीनदयाल उपाध्याय का नाम। राजस्थान की सत्ता में कांग्रेस सरकार के आने के बाद से सरकारी योजनाओं के नाम बदले जाने का सिलसिला लगातार जारी है। खासकर उन योजनाओं के नाम बदले जा रहे हैं जिनके नाम जनसंघ के संस्थापक दीनदयाल उपाध्याय के नाम पर हैं। गहलोत सरकार ने दीनदयाल उपाध्याय वरिष्ठ नागरिक तीर्थ योजना के आगे से पंडित दीनदयाल उपाध्याय का नाम हटा दिया है। इस तरह से इस योजना का नाम एक बार फिर से मुख्यमंत्री वरिष्ठ नागरिक तीर्थ योजना कर दिया गया है। दिलचस्प बात यह है कि इससे पहले गहलोत सरकार ने जमीनों के पट्टों के ऊपर से दीनदयाल उपाध्याय का लोगो हटाया गया था। इसके अलावा कैबिनेट की पहली बैठक में गहलोत सरकार ने फैसला किया था कि किसी भी सरकारी लेटर पैड पर पंडित दीनदयाल उपाध्याय का लोगो नहीं छापा जाएगा। पाकिस्तान में बढ़ती जनसंख्या टाइम बम की तरह, सुप्रीम कोर्ट ने कहा दो बच्चों की नीति लागू हो। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने देश में बढ़ती जनसंख्या पर चिंता जताई है, इसे टाइम बम की तरह खतरनाक बताया। अदालत ने सरकार, धर्मगुरुओं और सामाजिक संगठनों से जनसंख्या नियंत्रण के लिए सटीक कदम उठाने को कहा है। इसमें प्रति परिवार दो बच्चों की नीति भी लागू करने का आदेश दिया। चीफ जस्टिस साकिब निसार की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय बेंच ने मंगलवार को कहा, बढ़ती जनसंख्या आने वाली पीढ़ियों के लिए हानिकारक है। बता दें कि 2017 की जनगणना के मुताबिक पाकिस्तान की आबादी 20 करोड़ 77 लाख से ज़्यादा है। चीन, भारत, अमेरिका और इंडोनेशिया के बाद पाकिस्तान दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा आबादी की दृष्टि से देश है। दिल्ली में ठंड का जानलेवा अटैक, 14 दिन में छियानवे लोगों की मौत का दावा। दिल्ली में ठंड का कहर जारी है। गिरते पारे ने आम लोगों की हालत खराब की है। स्थिति ऐसी बदतर है कि ठंड के कारण राजधानी में पिछले 14 दिनों में छियानवे बेघर लोगों की जान जा चुकी है। मौत के इस खतरनाक आंकड़े से ठंड के कहर का साफ अंदाजा लगाया जा सकता है।
ठंड से मौत का ये आंकड़ा CSD centre for holistic development नाम की एक एजेंसी ने किया है। इसी एजेंसी के अनुसार दिसंबर 2018 से जनवरी 2019 तक ठंड से कुल 331 मौतें हुई हैं, जिनमें से सिर्फ 235 लोग ऐसे हैं जिन्होंने दिसंबर में अपनी जान गंवाई है और जनवरी में छियानवे लोगों की मौत हुई है। मरने वाले ये वो बेघर लोग हैं जो रोटी रोजी के लिए दिल्ली आए हुए थे और मजदूरी कर गुजर बसर कर रहे थे। एक से दस रुपये तक के बदले जाएंगे सभी सिक्के, बीस का आएगा नया सिक्का। बीस रुपये का सिक्का या फिर नोट क्या लाया जाए, लंबे मंथन के बाद आखिरकार तय होगा कि सिक्का लाया जाएगा। अब नोट की जगह बीस का नया नवेला सिक्का जारी होगा। यही नहीं, भारत सरकार एक रुपये से लेकर दस रुपये तक के सभी सिक्कों को भी बदलने जा रही है। बीस का सिक्का अष्टकोणीय आकार का हो सकता है। सिक्के इस प्रकार ढाले जाएंगे कि दृष्टिबाधित दिव्यांग इन्हें आसानी से पहचान सकें। भारत सरकार के आर्थिक कार्य विभाग के अनुसचिव ने इस संबंध में पत्र जारी कर सिक्कों की डिजाइन फाइनल करने से संबंधित लोगों की बैठक बुलाई। इससे पहले भारतीय रिजर्व बैंक बीस रुपये के नोट जारी करने की तैयारी कर रही थी, जिसकी डिजाइन अंतिम चरण में थी। माना जा रहा है कि कागज की खपत को देखते हुए अभी सिक्कों को ही जारी किया जाएगा। ऐसे में आरबीआई अभी बीस रुपये के नए नोट जारी करने से रुक सकती है। भारतीय बाजार इस समय सिक्कों के बोझ तले दबा हुआ है। मार्च 2018 तक भारतीय बाजार में कुल 25,600 करोड़ रुपए के सिक्के प्रचलित थे, जिनके मार्च 2019 तक बढ़कर 26,000 करोड़ रुपए होने का अनुमान है। 60% भारतीयों को शाकाहार पसंद, ग्लोबल रिसर्च कंपनी ने 29 देशों में किया सर्वे। ग्लोबल रिसर्च कंपनी इप्सोस ने भारतीयों के खाने के मिजाज पर एक सर्वे किया है। इसके मुताबिक 60% भारतीय शाकाहार पसंद करते हैं और नॉनवेज छोड़ना चाहते हैं। ग्लोबल रिसर्च कंपनी इप्सोस की रिपोर्ट के मुताबिक देश में डायबिटीज जैसे रोगों से पीड़ित लोगों की संख्या बढ़ने के बीच खाने की पसंद बदल रही है और मांसाहारी के मुकाबले शाकाहारी लोगों की तादाद बढ़ रही है। रिपोर्ट के मुताबिक परंपरागत तरीकों को छोड़कर अब भारतीय प्रयोग में विश्वास करने लगे हैं। उनतीस देशों में करीब दो महीने तक चले सर्वे में एक हज़ार लोग शामिल किए गए थे। रिपोर्ट में सामने आया कि सत्तावन फीसदी भारतीय खान पान में ऑर्गेनिक फूड शामिल करते हैं। वहीं ब्रिटेन में बारह फीसदी और जापान में तेरह फीसदी लोग ऑर्गेनिक फूड का इस्तेमाल करना चाहते हैं। अंतरिक्ष की दुनिया में चीन ने रचा इतिहास, चांद पर उगाया पहला पौधा। चीन ने चांद पर अपना एक रोवर भेजा जिसमें कपास के अलावा अन्य बीज रोप कर भेजे गए थे। इस रोवर का कपास का ये बीज अंकुरित हो चुका है। ऐसा होने के बाद पहली बार हमारी दुनिया से बाहर चांद पर कोई पौधा पनप रहा है। वैज्ञानिकों ने यह जानकारी दी। चीन की एक यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी की गई तस्वीरों की श्रृंखला के मुताबिक चांग ई फोर के इस महीने चंद्रमा पर उतरने के बाद ये बीज एक कनस्तर के भीतर मौजूद जालीनुमा ढांचे में पनपा है। प्रयोग के डिजाइन के अगुवाई करने वाले साई गेंगसिन ने कहा, यह पहला मौका है जब मानव चांद ने जब मानव ने चांद की सतह पर जीव विज्ञान में प्रयोग करके पौधा उगाया है।
चीन ने श्रीलंका को दिया 2100 करोड़ रुपए का कर्ज का प्रस्ताव। चीन ने भारत के पड़ोसी देश श्रीलंका पर अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए नए कर्ज का प्रस्ताव दिया है। चीन के एक बड़े बैंक ने 30 करोड़ डॉलर, करीब 2100 करोड़ रुपए का लोन देने की पेशकश की है। इस लोन को एक अरब डॉलर तक बढ़ाया भी जा सकता है। चीन के चौथे सबसे बड़े बैंक की ओर से मिले लोन के इस प्रस्ताव से जुड़े एक सूत्र ने कहा कि सरकार इस प्रस्ताव पर विचार कर रही है। इस बारे में हालांकि श्रीलंका के वित्त मंत्रालय और बैंक ऑफ चाइना से अभी कोई टिप्पणी नहीं आई है। लोन का यह प्रस्ताव ऐसे समय पर सामने आया है जब श्रीलंका में सियासी उठापटक के बाद चीन समर्थक महिंदा राजपक्षे को प्रधानमंत्री से हटना पड़ा। उनके इस्तीफे के बाद रानिल विक्रमसिंघे ने दोबारा प्रधानमंत्री की कुर्सी संभाली। आज का प्रश्न है, पाकिस्तान का जनसंख्या के हिसाब से दुनिया में कौन सा स्थान है? प्रश्न एक बार फिर सुन लीजिए, पाकिस्तान का जनसंख्या के हिसाब से दुनिया में कौन सा स्थान है? इसका जवाब आप हमें नीचे लिखी ईमेल आईडी पर ज़रूर भेजें। अगले प्रश्न के लिए बने रहिए हमसे और सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।